जय तिरुपति बालाजी। दोस्तों, तिरुपति बालाजी के दर्शन के लिए अभी के समय में जो भी लोग बिना दर्शन टिकट के तिरुमाला पहुंच रहे हैं तो उन्हें फ्री दर्शन लाइन से होकर तिरुपति बालाजी के दर्शन करने में लगभग 15 से 20 घंटे तक का समय लग रहा है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको तिरुमाला के वर्तमान स्थिति के बारे में बताने वाला हूँ। इसके साथ ही साथ जो भी लोग नवंबर महीने में तिरुपति बालाजी के दर्शन के लिए जाना चाहते हैं और नवंबर महीने में दर्शन के लिए तीन सौ रुपये वाले स्पेशल एंट्री दर्शन टिकट और एकोमोडेशन की बुकिंग करना चाहते हैं तो उनके लिए भी मैं इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूँ। पूरी जानकारी के लिए बने रहिए आप मेरे साथ वीडियो के अंत तक। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं नवंबर महीने के लिए जो टिकट्स की बुकिंग होनी है उसके बारे में। इनमें से पहला है तीन सौ रुपये वाला स्पेशल एंट्री दर्शन टिकट और नवंबर महीने के लिए तीन सौ रुपये वाले स्पेशल एंट्री दर्शन टिकट की बुकिंग 24 अगस्त को सुबह के 10 बजे टीटीडी के वेबसाइट पर शुरू हो जाएगी और 24 अगस्त को ही तिरुमाला और तिरुपति के लिए एकोमोडेशन की बुकिंग भी शुरू हो जाएगी। लेकिन एकोमोडेशन की बुकिंग जो होगी वो शाम के तीन बजे शुरू होगी। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जिनके पास भी तीन सौ रुपये वाला स्पेशल एंट्री दर्शन टिकट नहीं होगा या किसी भी प्रकार के ऑनलाइन दर्शन टिकट की बुकिंग नहीं होगी तो वे तिरुमाला में रूम की बुकिंग नहीं कर पाएंगे। यानी कि अगर आपके पास तीन सौ रुपये वाले स्पेशल एंट्री दर्शन टिकट की बुकिंग है या फिर किसी भी प्रकार के दर्शन टिकट की बुकिंग अगर आपने ऑनलाइन की है तो ही आप तिरुमाला में ऑनलाइन एकोमोडेशन की बुकिंग कर पाएंगे। और अगर आपके पास दर्शन टिकट की बुकिंग नहीं है या फिर दर्शन टिकट की बुकिंग करते टाइम बुकिंग फेल्ड हो जाती है तो आप तिरुमाला में ऑनलाइन एकोमोडेशन की बुकिंग नहीं कर पाएंगे। लेकिन तिरुपति लोकेशन के लिए एकोमोडेशन की बुकिंग कोई भी कर सकते हैं, चाहे आपके पास ऑनलाइन दर्शन टिकट की बुकिंग हो अथवा ना हो। अब बात करते हैं पाँच सौ रुपये वाले दर्शन टिकट के बुकिंग की। तो दोस्तों, नवंबर महीने के लिए पाँच सौ रुपये वाले दर्शन टिकट की बुकिंग 22 अगस्त को शाम के तीन बजे टीटीडी के ऑफिशियल वेबसाइट पर शुरू हो जाएगी। दोस्तों, जिन्हें मालूम नहीं है उनके लिए मैं बता देना चाहता हूं कि पाँच सौ रुपये वाले दर्शन टिकट की बुकिंग जो होती है वो ऑनलाइन सेवा वर्चुअल पार्टिसिपेशन के नाम से इसकी बुकिंग होती है। इस बुकिंग में तीन सौ रुपये वाला स्पेशल एंट्री दर्शन टिकट प्रोवाइड किया जाता है और दो सौ रुपये ऑनलाइन सेवा के लिए चार्ज किया जाता है। ऑनलाइन सेवा में आपको तिरुमाला जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन दर्शन के लिए आप फिजिकली तिरुमाला जाकर दर्शन कर सकते हैं। सेवा के लिए टिकट बुक करने के बाद ही आपको दर्शन के लिए स्लॉट बुक करने का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों, सबसे पहले इसमें सेवा के लिए टिकट बुक करना पड़ेगा। इसके बाद दर्शन अवेलेबिलिटी पर क्लिक करके आप दर्शन के लिए डेट और स्लॉट को चूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, नवंबर महीने के लिए तिरुमाला अंग प्रदक्षिणम के लिए भी टिकट की बुकिंग होनी है और अंग प्रदक्षिणम के लिए टिकट की बुकिंग 23 अगस्त को सुबह के 10 बजे टीटीडी के वेबसाइट पर शुरू होगी। 23 अगस्त को ही श्रीवानी ट्रस्ट के डोनर्स के लिए भी दर्शन और एकोमोडेशन का कोटा रिलीज किया जाएगा और श्रीवानी ट्रस्ट के डोनर्स इसके लिए टिकट की बुकिंग सुबह के 11 बजे टीटीडी के ऑफिशियल वेबसाइट पर कर सकते हैं। दोस्तों, श्रीवानी ट्रस्ट के डोनर्स के लिए मैं बता देना चाहता हूं कि जिन श्रीवानी ट्रस्ट डोनर्स के पास ऑनलाइन दर्शन टिकट की बुकिंग नहीं है या वे ऑनलाइन दर्शन टिकट की बुकिंग किसी कारण नहीं कर पाते हैं तो श्रीवानी ट्रस्ट के डोनर्स के लिए ऑफलाइन दर्शन टिकट की बुकिंग भी तिरुपति में अवेलेबल हो जाती है। तो दोस्तों, ये नवंबर महीने के कुछ अपडेट्स थे जिसे मैंने आपको बता दिया।
अब बात करते हैं तिरुमाला के वर्तमान स्थिति की। तो दोस्तों, तिरुमाला में भी अच्छी खासी भीड़ हो चुकी है और आगे भी भीड़ होने की उम्मीद है, और ऐसे भी अब तो वीकेंड आने वाला है तो भीड़ ऐसे भी बढ़ने वाली है। तो दोस्तों, अगर आप भी इस सप्ताह में तिरुमाला आने का प्लान कर रहे हैं तो अपने साथ थोड़ा टाइम लेकर चलें, क्योंकि जिनके पास भी ऑनलाइन दर्शन टिकट नहीं है उन्हें थोड़ा ज़्यादा समय लग सकता है। अभी के समय में दर्शन में लगने वाले समय की बात करें तो दोस्तों, जिनके पास भी तीन सौ रुपये वाला स्पेशल एंट्री दर्शन टिकट है और वे दर्शन के लिए गए हैं तो उन्हें दर्शन करने में लगभग तीन से पाँच घंटे तक का समय लगा है। जो भी लोग तिरुपति के काउंटर से सर्वदर्शन टोकन लेकर तिरुपति बालाजी के दर्शन के लिए गए हैं तो उनके दर्शन लगभग छः से आठ घंटे में हुए हैं। लेकिन जिनके पास भी ऑनलाइन दर्शन टिकट नहीं था या फिर किन्हीं कारणों से देरी हो जाने के कारण तिरुपति के काउंटर से एसएसडी टोकन यानी स्लॉटेड सर्वदर्शन टोकन को नहीं ले पाए थे, तो उन्हें फ्री दर्शन लाइन से होकर तिरुपति बालाजी के दर्शन को जाना पड़ा और फ्री दर्शन में लगभग पंद्रह से बीस घंटे तक का भी समय लगा है। हालांकि दोस्तों, अब वीकेंड आने वाला है और वीकेंड पर भीड़ ज़्यादा होती है तो स्वाभाविक है कि दर्शन में भी ज़्यादा समय लग सकता है। बाकी तिरुमाला से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ कमेंट में तिरुपति बालाजी का नाम जरूर लिखें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय बालाजी, जय गोविंदा।